नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका new tech and tricks पर। SBI के Debit Card पर Ecom service को एक्टिवेट या इनेबल कैसे करें, इस पर मैं पहले ही दो वीडियो बना चुका हूँ। इन दोनों वीडियो पर कई सारे कमेंट आए। बहुत से व्यूवर्स ने कमेंट करके बताया उनका कार्ड एक्टिवेट हो गया है। वहीं कुछ व्यूवर्स ने कमेंट किया है कि उनका कार्ड एक्टिवेट नहीं हो पा रहा है। SBI debit card पर Ecom service को एक्टिवेट कैसे करें या कार्ड एक्टिवेट नहीं हो पा रहा है तो क्या करें, इस पर मैंने एक आर्टिकल भी लिखा है। आप हमारे ब्लॉग www.newtechandtricks.com पर जाकर पढ़ सकते हैं। आज का वीडियो मैं अपने एक व्यूवर की रिक्वेस्ट पर बना रहा हूँ। इस वीडियो में मैं आपको SBI YONO के ज़रिए Ecom service activate या इनेबल करना बताऊंगा। SBI YONO app use करने के लिए आपके पास SBI की नेट बैंकिंग होनी चाहिए। इससे पहले दो VIDEOS जो मैंने बनाई है उनका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप इन तीनों फॉर्मेट में से किसी भी फॉर्मेट से अपना कार्ड एक्टिवेट या इनेबल कर सकते हैं। Ecom service को एक्टिवेट करने के लिए आपको सबसे पहले SBI YONO app से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद में थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको क्विक लिंक्स में कुछ ऑप्शन मिल रहे हैं। तो सबसे पहला ऑप्शन यहाँ पे सर्विस रिक्वेस्ट, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ऑप्शन मिल रहे हैं। तो यहाँ पर ATM Debit Card वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको अपनी इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड देना है और सबमिट करना है। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन मिल रहे हैं। तो यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है मैनेज कार्ड, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर सबसे पहले आप, आपको अपना अकाउंट सेलेक्ट करना है, कार्ड सेलेक्ट करना है। तो चलिए पहले अकाउंट को सेलेक्ट करते हैं, फिर कार्ड को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं मैनेज यूजेज, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं POS Service हमारी यहाँ पे डिसेबल है और Ecom service भी डिसेबल है और डोमेस्टिक यूजेज भी यहाँ पे डिसेबल है। तो इन्हें हमें इनेबल करना है और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। तो चलिए हम इन सबको एक्टिव करते हैं और नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं।
अब आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर वन टाइम पासवर्ड आएगा, उस पासवर्ड को आपको यहाँ पे एंटर करना है और सबमिट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम अपना पासवर्ड एंटर करते हैं और सबमिट करते हैं। तो पासवर्ड आ गया यहाँ पे हमारा, और यहाँ पे आपको एक मैसेज भी दिखेगा, transaction for your card has been accepted. तो यहाँ पे हमें सिंपली ओके कर देना है। तो चलिए अब हम दोबारा से सर्विसेज को चेक करते हैं कि हमने जो सर्विस एक्टिव की थी, जो इनेबल की थी, वो इनेबल है भी या फिर नहीं। तो चलिए हम मैनेज कार्ड पर दोबारा से क्लिक करते हैं और दोबारा से यहाँ पे अकाउंट सेलेक्ट करना है, कार्ड सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सर्विस हमने एक्टिव या फिर इनेबल की थी वो यहाँ पे एक्टिव है। तो अगर एक्टिव करने के बाद भी आपका पेमेंट डिक्लाइन हो रहा है या फेल हो रहा है तो आपके, आपकी तरफ से कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये प्रॉब्लम टेक्निकल प्रॉब्लम हो सकती है या फिर बैंक का सर्वर डाउन है, तो इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप कंफ्यूजन में है कि हमारे कार्ड पर सर्विसेज एक्टिव हैं या नहीं है, तो आप योनो ऐप में जाके आप अपनी सर्विसेज को चेक भी कर सकते हैं कि आपके कार्ड पर सर्विस एक्टिव है या फिर नहीं। अगर एक्टिव है तो फिर ये फॉल्ट जो है वो बैंक की तरफ से है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.